आज का हमारा टॉपिक है बंगाल विभाजन। तो आज हम जानेंगे कि बंगाल विभाजन क्यों हुआ था और स्वदेशी आंदोलन क्या था। तो पहले हम बंगाल का परिचय जान लेते हैं कि बंगाल जो था वो ब्रिटिश भारत का सबसे बड़ा प्रांत था। इस प्रांत में सात करोड़ अस्सी लाख, सात करोड़ अस्सी लाख लगभग जनसंख्या थी उस समय। इसी प्रांत से यानी बंगाल से ही अंग्रेज़ों को सबसे अधिक राजस्व भी मिलता था। और उस बंगाल में आज का, तो उस बंगाल में आज का पश्चिम बंगाल, क्या पश्चिम, पश्चिम बंगाल, आज का पश्चिम बंगाल, बांग्लादेश, बांग्लादेश और उड़ीसा, क्या उड़ीसा, बिहार, उड़ीसा, बिहार और बिहार से अलग हुआ है झारखंड। किससे अलग हुआ है झारखंड? बिहार से अलग हुआ है झारखंड। तो झारखंड भी उसी का हिस्सा था। कौन? झारखंड। झारखंड भी उसी का हिस्सा था। तो यानी पश्चिम बंगाल, बांग्लादेश, उड़ीसा, बिहार, बिहार से अलग होकर झारखंड, यानी झारखंड भी उसी का हिस्सा था। तो आज का जो ये देश है और राज्य है वो उस समय बंगाल का हिस्सा हुआ करते थे। एवं असम के कुछ हिस्से से मिलकर भी बंगाल बनता था, यानी बंगाल में असम के भी कुछ हिस्से हिस्से थे उस समय। इसीलिए बंगाल ब्रिटिश भारत का सबसे बड़ा एवं सबसे महत्वपूर्ण प्रांत था, जिसकी जनसंख्या लगभग सात करोड़ अस्सी लाख थी, जो उस समय की, यानी कि उस समय तत्कालीन भारत की एक बटे चार थी। कितनी थी? एक बटे चार थी। उस समय का भारतीय वायसराय, यानी कि जिस समय बंगाल का विभाजन हुआ उस समय का भारतीय वायसराय था लॉर्ड कर्जन। कौन था? लॉर्ड कर्जन। जिस समय बंगाल का विभाजन हुआ था लॉर्ड कर्जन ने 20 जुलाई, कब? 20 जुलाई 1905, 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा की और बंगाल को दो भागों में, कितने भागों में? दो भागों में बांट दिया। कौन कौन से? पश्चिम बंगाल और पूर्वी बंगाल। पश्चिम बंगाल और पूर्वी बंगाल, यानी दो भागों में बांट दिया। विभाजन करते हुए लॉर्ड कर्जन ने औपचारिक घोषणा की, इसे प्रशासनिक घोषणा भी कहते हैं। तो विभाजन करते हुए लॉर्ड कर्जन ने औपचारिक घोषणा की कि बंगाल प्रांत इतना बड़ा है कि एक ही प्रांतीय सरकार इसके शासन को कुशलतापूर्वक नहीं चला सकती है, इसलिए विभाजन जरूरी है। और ध्यान रखिए, बंगाल विभाजन की घोषणा अचानक नहीं हुई थी। बंगाल विभाजन की घोषणा अचानक नहीं हुई थी। बंगाल विभाजन की रूपरेखा जो थी वो 1903 में, कब? 1903 में ही बन गई थी, बस समय का इंतजार था। और 20 जुलाई 1905 को, 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा हो गई और दो टुकड़ों में बंगाल को बांट दिया गया, पूर्वी बंगाल और पश्चिम बंगाल। बंगाल विभाजन का वास्तविक कारण कुछ अलग ही था। ध्यान रखिए, जो पश्चिम बंगाल था, अगर जनसंख्या का एनालिसिस करें तो, तो जो पश्चिम बंगाल था वहाँ हिंदू बहुसंख्यक थे। कौन बहुसंख्यक थे? हिंदू बहुसंख्यक, हिंदू बहुसंख्यक थे और मुस्लिम अल्पसंख्यक थे। जबकि जो पूर्वी बंगाल था उसमें मुस्लिम बहुसंख्यक थे। कौन थे? मुस्लिम बहुसंख्यक थे और हिंदू अल्पसंख्यक थे। जिस प्रकार हमारे देश में आज भी सांप्रदायिकता का जहर है, उस सांप्रदायिकता के जहर का अगर पहला एग्जाम्पल हमें ऑफिशियली देखना हो या विधिवत तरीके से देखना हो या वैधानिक तरीके से देखना हो तो उसका पहला एग्जाम्पल बंगाल का विभाजन था। इसलिए कहा गया है कि भारत विभाजन के बीज बंगाल विभाजन में ढूंढे जा सकते हैं। कारण क्या था कि बंगाल प्रांत जो तत्कालीन भारत का सबसे बड़ा प्रांत था, उस उसका विभाजन इस प्रकार से किया गया कि पश्चिम बंगाल में हिंदू बहुसंख्यक और पूर्वी बंगाल में मुस्लिम बहुसंख्यक हो गए। ऐसा अंग्रेजों ने जानबूझकर किया ताकि फूट डालो और राज करो के तहत ब्रिटिश साम्राज्य की रक्षा किया जा सके। सोलह अक्टूबर सोलह अक्टूबर 1905, कब? 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का विभाजन लागू हो गया। ध्यान रखिए कि 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा हुई थी और 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का विभाजन लागू हुआ।
बंगाल विभाजन का वास्तविक कारण क्या था, हम उसको देख लेते हैं। तो बंगाल विभाजन का जो वा, वास्तविक कारण था वो तीन थे। कितने थे? तीन थे। पहला जो कारण था वो है राष्ट्रवाद। क्या है? राष्ट्रवाद। बंगाल विभाजन का पहला कारण राष्ट्रवाद है। बंगाल ब्रिटिश भारत का राष्ट्रवाद का सबसे बड़ा केंद्र बन रहा था। क्यों बन रहा था? क्योंकि ब्रिटिश ने भारत में राजनीतिक जीवन की शुरुआत बंगाल से की, इसलिए बंगालियों का सबसे अधिक शोषण हुआ। पाश्चात्य संस्कृति का सबसे अधिक प्रभाव बंगाल में। सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन की शुरुआत बंगाल से हुई। अस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत बंगाल से। जितना भी सिविल सर्विसेज, पुलिस सर्विसेज, सबकी शुरुआत कहाँ से हुई? बंगाल से। अगर सबसे अधिक लाभ ब्रिटिश के आने से किसी को हुआ तो बंगाल को हुआ, और सबसे अधिक नुकसान किसी को हुआ तो बंगाल को हुआ। लाभ कैसे हुआ? लाभ कैसे? तो सबसे अधिक लाभ बंगाली जमींदारों को हुआ। किसको हुआ? बंगाली जमींदारों को। बंगाली जमींदारों को हुआ। उन्हीं के बच्चे पढ़ने के लिए विदेशों में गए और वहाँ से प्रभावित होकर के वापस यहाँ पर आए, और सबसे अधिक शोषण का चक्र भी यहीं चला। कहाँ चला? बंगाल में चला। इसलिए भारत में राष्ट्रवाद का सबसे पहला केंद्र बंगाल बना। ये पनपता बढ़ता राष्ट्रवाद ब्रिटिश के लिए खतरा था, इसलिए इस राष्ट्रवाद को कुचलने के लिए लॉर्ड कर्जन ने, किसने? लॉर्ड कर्जन ने जानबूझकर बंगाल का विभाजन किया। किसने किया? Lord Curzon. लॉर्ड कर्जन ने जानबूझकर बंगाल का विभाजन किया। ये रहा पहला कारण। और दूसरा जो सबसे बड़ा कारण था वो है हिंदू मुस्लिम एकता। दूसरा कारण क्या था? हिंदू मुस्लिम एकता। दूसरा कारण था हिंदू मुस्लिम एकता। बंगाल में बढ़ते राष्ट्रवाद के लिए हिंदू मुस्लिम एकता उत्तरदायी थी। अतः इस राष्ट्रवाद को तोड़ने के लिए हिंदू मुस्लिम एकता को तोड़ना जरूरी था। इस क्रम में लॉर्ड कर्जन ने, किसने? लॉर्ड कर्जन ने, लॉर्ड कर्जन, इस क्रम में लॉर्ड कर्जन ने फूट डालो और राज करो। क्या? फूट डालो, फूट डालो और राज करो, फूट डालो और राज करो की नीति के तहत बंगाल का विभाजन इस प्रकार से किया कि पश्चिम बंगाल में हिंदू बहुसंख्यक हो गए और पूर्वी बंगाल में मुस्लिम बहुसंख्यक हो गए। और मुस्लिम समुदाय को यह सपना दिखाया गया कि केवल पूर्वी बंगाल में ही, कहाँ पर? पूर्वी बंगाल, केवल पूर्वी बंगाल में ही एक ऐसा प्रांत है केवल पूर्वी बंगाल जहाँ पर भविष्य में आपकी खुद की सरकार बन सकती है, क्योंकि भारत में हिंदू बहुसंख्यक हैं इसलिए आपकी सरकार नहीं बनेगी। अर्थात उनका सांप्रदायिक तरीके से ब्रेन वॉश किया गया। किस तरीके से? सांप्रदायिक, सांप्रदायिक तरीके से मुसलमानों का क्या किया गया? ब्रेन वॉश किया गया। और इसी का नतीजा था मुस्लिम लीग का उद्भव। किसका उद्भव? मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग का उद्भव कब हुआ था? 1906 में। मुस्लिम लीग का उद्भव कब याद हुआ था? 1906 में। 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ और मुस्लिम लीग की स्थापना हुई 1906 में। और तीसरा कारण आप देखिए, इसका तीसरा कारण बंगाल विभाजन का, तीसरा कारण जो बंगाल का सेंट्रल पार्ट था, मान लीजिए ये आपका भारत का एटलस है, ये आपका भारत है, तो यहाँ पर क्या था? पूरा बंगाल था। हम्म, ऐसे बंगाल को दो भागों में क्या किया गया था? डिवाइड। ये पूर्वी, ये पूर्वी बंगाल हो गया, ये पश्चिम बंगाल हो गया। तो बंगाल का जो सेंट्रल पार्ट था, यानी कि ये जो बीच का हिस्सा था, इस सेंट्रल पार्ट में सबसे अधिक जो भाषाई लोग थे, यानी कि इस बीच में सबसे अधिक जो भाषाई लोग थे वे बंगाली थे। अगल बगल मतलब सेंट्रल पार्ट के अगल बगल बिहारी थे, यहाँ पर संथाली थे, उड़िया थे और थोड़ी असम इधर असमी भी थे। इसलिए बंगाल का विभाजन इस प्रकार से किया गया कि बंगाली भाषाई को दो भागों में डिवाइड कर दिया गया, यानी सेंट्रल पार्ट में बंगाली भाषाई लोग ज़्यादा थे तो वहीं पे उनको दो भागों में बांट दिया गया, दो भागों में डिवाइड कर दिया गया, अर्थात आधे बंगाली पश्चिम बंगाल में और आधे बंगाली पूर्वी बंगाल में हो गए।
इस प्रकार इस विभाजन में तीन विभाजन हुए थे। पनपते बढ़ते राष्ट्रवाद को कुचलना, धार्मिक आधार पर विभाजन को करना ताकि फूट डालो राज करो की नीति के तहत शासन किया जा सके, और तीसरा बंगाली राष्ट्रवाद के लिए सबसे अधिक उत्तरदायी बंगाली भाषी लोग थे, इसलिए बंगाली भाषी लोगों को दो प्रांतों में विभाजित करना, ये हुए इसके वास्तविक कारण। हम्म? क्या हुए बंगाल विभाजन के ये वास्तविक कारण थे। बंगाल विभाजन के बाद, बंगाल विभाजन के बाद बंगाल की स्थानीय जनता ने बंगाल विभाजन का जो विरोध किया, उस विरोध के फलस्वरूप जो आंदोलन चला, उसी आंदोलन को हम कहते हैं बंग भंग विरोधी, बंग भंग विरोधी आंदोलन। क्या कहते हैं? बंग भंग विरोधी आंदोलन, बंग भंग विरोधी आंदोलन कहते हैं। बंग का मतलब होता है बंगाल, क्या होता है? बंगाल। और भंग का मतलब होता है विभाजन, यानी कि बंगाल के विभाजन को रद्द किया जाए। और ध्यान रखिए कि बंग भंग विरोधी आंदोलन बंगाल की स्थानीय जनता ने चलाया था। कहते हैं अगस्त 1905, कब? अगस्त 1905 के अंदर जो रक्षाबंधन का दिवस आया उसे हिंदू मुस्लिम एकता दिवस, किसमें? हिंदू मुस्लिम एकता दिवस, जो रक्षाबंधन का दिवस आया अगस्त में, उसे हिंदू मुस्लिम एकता दिवस के रूप में मनाया गया। बंगाल की जनता अगस्त 1905, कब? अगस्त 1905 में कोलकाता के, कहाँ? कोलकाता, कोलकाता के town hall, town hall, Kolkata के टाउन हॉल से रवाना होकर बंगाल विभाजन का विरोध किया। उसी समय कृष्ण कुमार मित्र, कौन? कृष्ण कुमार मित्र, कृष्ण कुमार मित्र की संजीवनी पत्रिका थी एक, कृष्ण कुमार मित्र की संजीवनी, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम। बहुत ऐसी पत्रिकाएं थी जिसमें कृष्ण कुमार की संजीवनी जो थी काफ़ी प्रसिद्ध हुई। इसी समय रविंद्रनाथ टैगोर का, किसका? रविंद्रनाथ टैगोर का आमार सोनार, अमार सोनार बांग्ला, आमार सोनार बांग्ला बंगाल की गली गली में गाया गया। वही आमार सोनार बांग्ला, मतलब यही आमार सोनार बांग्ला आज की तारीख में बांग्लादेश का राष्ट्रगीत है। किस देश का? बांग्लादेश। बांग्लादेश का क्या है? राष्ट्रीय गीत है। बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत है। तो पूछे अगर कि अमार सोनार बांग्ला किस आंदोलन में गाया गया था, तो स्वदेशी आंदोलन, बंग भंग आंदोलन, बहिष्कार आंदोलन के अंदर गाया गया था। लेकिन इस आंदोलन का, बंग भंग आंदोलन का ब्रिटिश शासन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। यहाँ, अब यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछे कि स्वदेशी आंदोलन से आप क्या समझते हैं, तो इसका उत्तर होगा कि जो बंगाल विभाजन के विरोध में, किसके विरोध में? बंगाल विभाजन, जो बंगाल विभाजन के विरोध में जो बंग भंग आंदोलन चलाया गया था, परंतु जब इस आंदोलन का ब्रिटिश सत्ता पर कोई विशेष प्रभाव नहीं पड़ा तो इसे प्रभावशाली बनाने के लिए, किसको प्रभावशाली बनाने के लिए? बंग भंग आंदोलन को, बंग भंग आंदोलन, बंग भंग आंदोलन को प्रभावशाली बनाने के लिए जब उग्रवादी राष्ट्रवादी अपने चार कार्यक्रमों के साथ, कितने कार्यक्रमों के साथ? चार कार्यक्रमों के साथ उग्रवादी राष्ट्रवादी इस आंदोलन के साथ आके जुड़ जाते हैं, मतलब बंग भंग आंदोलन के साथ आके जुड़ जाते हैं। तो उनके जो चार कार्यक्रम थे, पहला उनका कार्यक्रम था स्वदेशी, क्या था? स्वदेशी। दूसरा था स्वराज, दूसरा था स्वराज। तीसरा था राष्ट्रीय शिक्षा, क्या था? राष्ट्रीय शिक्षा। और चौथा था बहिष्कार, क्या था? बहिष्कार।
तो ये चार क्रम, चार कार्यक्रम राष्ट्रवादियों का था, उग्रवादी राष्ट्रवादियों का था, स्वदेशी, स्वराज, राष्ट्रीय शिक्षा और बहिष्कार। इस चार कार्यक्रमों के साथ आकर के बंग भंग आंदोलन के साथ जब जुड़ गए तो इसी आंदोलन को स्वदेशी आंदोलन या बहिष्कार आंदोलन कहा जाने लगा। क्या कहा जाने लगा? स्वदेशी आंदोलन, स्वदेशी या बहिष्कार आंदोलन, बहिष्कार, बहिष्कार आंदोलन कहा जाने लगा। यहाँ पर दो इम्पॉर्टेंट चीज़ आ गई कि बंग भंग आंदोलन और स्वदेशी आंदोलन या फिर बहिष्कार आंदोलन। आपसे छोटा सा क्वेश्चन पूछ ले कि बंग भंग आंदोलन और स्वदेशी आंदोलन में क्या अंतर है, तो ध्यान रखिए कि बंग भंग विरोधी आंदोलन का आधार भी बंगाल का विभाजन था और स्वदेशी आंदोलन का आधार भी बंगाल का विभाजन है। मतलब दोनों के उद्भव, दोनों के उद्भव का कारण बंगाल का विभाजन ही है, लेकिन दोनों के उद्देश्य में अंतर है। किसमें अंतर है? दोनों के उद्देश्य में अंतर है। क्या अंतर है? जहाँ बंग भंग विरोधी आंदोलन का उद्देश्य बंगाल विभाजन को रद्द करना है। क्या करना है? रद्द करना है। रद्द किसका उद्देश्य है? बंग भंग विरोधी आंदोलन का। बंग भंग विरोधी आंदोलन का उद्देश्य बंगाल विभाजन को रद्द करना है। वहीं स्वदेशी आंदोलन का उद्देश्य है बंगाल विभाजन के मुद्दे को इतना भारत में फैलाओ कि पूरे भारत में राष्ट्रवाद फैल जाए। क्या फैल जाए? राष्ट्रवाद, राष्ट्रवाद फैल जाए। मतलब स्वदेशी आंदोलन का ऑब्जेक्ट पूरे इंडिया में नेशनलिज्म को फैलाना था, इसलिए बंग भंग विरोधी आंदोलन से ज़्यादा फेमस हो गया स्वदेशी आंदोलन। स्वदेशी आंदोलन का दूसरा नाम ही है बहिष्कार आंदोलन। अगर पूछे कि स्वदेशी व बहिष्कार की अवधारणा को कौन लेकर आए, तो उत्तर होगा उग्रवादी राष्ट्रवादी। उग्रवादी राष्ट्रवादियों ने स्वदेशी और बहिष्कार की अवधारणा को लेकर आए थे। यहाँ पे अब जान लेते हैं कि स्वदेशी का और बहिष्कार का अर्थ क्या है। अगर आपसे पूछे कि स्वदेशी से आप क्या समझते हैं, तो यहाँ पे स्वदेशी और बहिष्कार का हम अर्थ समझ लेते हैं। तो स्वदेशी की जो संकल्पना है वो बहुत व्यापक है। क्या है? बहुत व्यापक है। किसका संकल्पना? स्वदेशी की। स्वदेशी की संकल्पना बहुत व्यापक है। अगर स्वदेशी की संकल्पना बहुत व्यापक होगी तो बहिष्कार की भी संकल्पना क्या होगी? बहुत व्यापक होगी। अगर राजनीतिक अर्थ से देखें, किस अर्थ से? राजनीतिक। राजनीतिक अर्थ से अगर देखें स्वदेशी को, तो राजनीतिक अर्थ से होगा स्वदेशी का मतलब स्वराज की प्राप्ति का प्रयास करना। और बहिष्कार का मतलब होगा जब हम विदेशी शासन का बहिष्कार करेंगे तभी हम स्व स्वराज की प्राप्ति का प्रयास कर पाएंगे या स्वराज की स्थापना कर पाएंगे। ये तो राजनीतिक दृष्टि से हो गया। अगर हम आर्थिक दृष्टि से देखें, किस दृष्टि से? आर्थिक दृष्टि से स्वदेशी का अर्थ अगर हम देखें तो स्वदेशी उद्योग धंधों व स्वदेशी बैंकिंग प्रणाली को बढ़ावा देना। और बहिष्कार में अगर देखें, बहिष्कार का अर्थ देखें तो ब्रिटिश उद्योग धंधों का बहिष्कार, कपड़ों का बहिष्कार, बैंकिंग आदि का बहिष्कार। यानी कि हम जब ब्रिटिश उद्योग का बहिष्कार करेंगे, बैंकिंग प्रणाली का बहिष्कार करेंगे, कपड़ों का बहिष्कार करेंगे, तभी हम स्वदेशी उद्योग धंधों का, बैंकिंग प्रणाली को स्थापित कर सकते हैं या उसको बढ़ावा दे सकते हैं। इस तरह से ये बहुत व्यापक संकल्पना थी। और अगर हम सांस्कृतिक दृष्टि से देखें, किस दृष्टि से? सांस्कृतिक। अगर हम सांस्कृतिक अर्थ से देखें तो स्वदेशी एवं स्वदेशी कला एवं साहित्य पर बल देना, भारतीय शिक्षा की स्थापना करना। और बहिष्कार में का अर्थ देखेंगे तो विदेशी कला एवं साहित्य का बहिष्कार करना, पाश्चात्य शिक्षा का बहिष्कार करना। अगर हम विदेशी कला एवं साहित्य का बहिष्कार करेंगे, पाश्चात्य शिक्षा का बहिष्कार करेंगे, तभी हम स्वदेशी कला एवं साहित्य पर बल दे सकेंगे, भारतीय शिक्षा की स्थापना कर सकेंगे। इस तरीके से ये दोनों स्वदेशी और बहिष्कार एक बहुत व्यापक संकल्पना है। यहाँ ये उल्लेखनीय है कि स्वदेशी और बहिष्कार दो अलग-अलग संकल्पनाएं हैं, परंतु ये एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। अर्थात बिना स्वदेशी के बहिष्कार संभव नहीं था और बिना बहिष्कार के स्वदेशी संभव नहीं था। अतः स्वदेशी आंदोलन और बहिष्कार आंदोलन एक ही सिक्के के दो पहलू थे, अर्थात ये एक दूसरे के क्या थे? पूरक थे। क्या थे? पूरक थे। यानी कि स्वदेशी आंदोलन और बहिष्कार आंदोलन एक दूसरे के पूरक थे। तो ये रहा हमारा आज का बंगाल विभाजन टॉपिक। कल हम नए टॉपिक के साथ आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।